लो भाई most awaited Tata Punch EV को भी अनवील कर दिया गया है। bookings ओपन कर दी गई हैं। इक्कीस हज़ार रुपए की टोकन अमाउंट देकर के आप बुक करवा सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट या फिर इनके ऑफिशियल डीलरशिप से। क्या क्या मिल जाएगा टाटा पंच में, आइए देख लेते हैं। Tata Punch EV Tata के नए Acti.ev platform पर बेस्ड है, मतलब advance connected tech intelligent electric vehicle platform. यहाँ पर और भी सारे प्रोडक्ट आने वाले हैं, इसके बारे में इन्होंने बता दिया है। कुछ नए प्रोडक्ट्स इसी प्लेटफॉर्म पर बेस्ड रहेंगे tata motors की तरफ से। टाटा पंच इनका पहला प्रोडक्ट होगा इस आर्किटेक्ट पर, जिसकी बुकिंग सब शुरू कर दी गई है इक्कीस हज़ार रुपये में। टाटा पंच में आपको चार वेरिएंट्स मिलेंगे, स्मार्ट, एडवेंचर, एम्पावर्ड और एम्पावर्ड प्लस। कुछ की फीचर्स की बात करें उसके बाद आपको वेरिएंट वाइज फीचर्स भी बता देंगे। यहाँ पर आपको एलईडी हेडलैम्प्स, एलईडी डीआरएल्स जैसे कि आपको मिल जाती हैं नेक्सॉन ईवी में। फ्रंक इसमें मिल जाएगा, EPD with auto hold function मिल जाएगा, 360-degree surround camera system मिल जाएगा, लेदरेट और ventilated seats यहाँ पर मिल जाएंगी, 10.25 इंच का टच स्क्रीन infotainment system मिल जाएगा। इसके अलावा ऑप्शन में आपको sunroof भी मिल रही है, यानी कि जिस तरीके से आपको नेक्सॉन में ऑप्शन मिल जाता है sunroof का, वैसे ही यहाँ पर भी ऑप्शनल है sunroof, आप चाहो तो ले सकते हो। कुल मिलाकर के देखा जाए तो फ्रंट डिजाइन काफ़ी अपीलिंग लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। अगर आप नेक्सॉन ईवी में देखोगे तो इसी तरीके की कनेक्टेड एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं, नीचे की तरफ आपको एलईडी हेडलैम्प्स मिल जा रहे हैं। ओवरऑल कुल मिलाकर के एक शानदार प्रोडक्ट tata motors ने अनवील कर दिया है। वैसे देखा जाए तो टाटा पंच की सेल्स काफ़ी अच्छी होती है, तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार यूनिट हर महीने ही बिक जाती हैं टाटा पंच की और लोग काफ़ी पसंद करते हैं। और ये जो छोटी कार जितनी भी थी उनको वैसे भी काफ़ी पसंद किया जा रहा था मार्केट में, लेकिन टाटा पंच ने आके उसमें चार चांद लगा दिए। एक तो ये सेफ्टी के मामले में काफ़ी आगे है, ऊपर से डिसेंट फीचर ऑफरिंग मिल जाती है। यहाँ पर कलर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर ये आपको पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जो आपकी स्क्रीन पर है। अभी तक इसकी रेंज के बारे में जानकारी सामने नहीं आई, हालांकि यहाँ पर मिड रेंज वेरिएंट और Long Range वेरिएंट देखने को मिलेगा और कुछ फीचर्स जो हैं वो Long Range वेरिएंट के साथ ही आपको मिलेंगे। वेरिएंट वाइज फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले स्मार्ट वेरिएंट आता है इसका, जिसमें आपको LED headlamp, smart digital DRLs और मल्टी मोड सिस्टम देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ ही सेफ्टी के फीचर में इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम और सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड ही यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। इसके बाद आता है एडवेंचर वेरिएंट, जिसमें कुछ और फीचर्स ऐड हो जाते हैं, जहां पर cruise control, front fog lamps with cornering feature, इसके अलावा 17.78 सेंटीमीटर यानी कि 7 इंच का टच स्क्रीन infotainment system मिल जाएगा हरमन की तरफ से, जो कि एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ आएगा। EPB auto hold function के साथ मिलेगा, लेकिन ये केवल Long Range वेरिएंट के साथ ही अवेलेबल होगा। इसके अलावा ज्वेल कंट्रोल नॉब, जो कि डायमंड जैसी नॉब इसमें मिलती है, वो भी आपको Long Range वेरिएंट के साथ ही मिलेगी एडवेंचर वेरिएंट से। साथ ही साथ sunroof का ऑप्शन आपको एडवेंचर वेरिएंट से ही मिलने लगता है। इसके बाद आता है एम्पावर्ड वेरिएंट, जिससे आपको 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, air purifier मिल जाएगा AQI display के साथ, ऑटो फोल्ड ORVM, 7 inch का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ से आपको मिल जाएगा, SOS function मिल जाएगा, सिक्योरिटी का फंक्शन है ये।
साथ ही साथ इस वेरिएंट से आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन infotainment system मिलेगा हरमन वाला, यानी कि जो इससे पहले वाला वेरिएंट था उसमें छोटा स्क्रीन सिस्टम और इसमें बड़ा टच स्क्रीन infotainment system मिल जाएगा। इसमें भी आपका sunroof ऑप्शन अवेलेबल है और इस वेरिएंट से आपको डुअल टोन कलर ऑप्शन भी मिल जाएंगे। इसके अलावा टॉप वेरिएंट रहेगा इसका एम्पावर्ड प्लस। एम्पावर्ड के ऊपर उसमें कुछ फीचर्स ऐड हो जाते हैं जिसमें leatherette seats, 360-degree surround view camera, blind spot monitoring, ventilated front seat, इसके अलावा Arcade.ev जो इसके अलावा वायरलेस स्मार्टफोन चार्जर और इस वाले वेरिएंट से आपको 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाएगा। तो ये चार वेरिएंट्स आने वाले हैं। ऑफिशियल प्राइस की अनाउंसमेंट बहुत जल्द कर दी जाएंगी। अभी इसकी ऑफिशियल प्राइस नहीं आई है। हम मान करके चल सकते हैं कि कम से कम स्टार्टिंग के वेरिएंट के लिए इसकी प्राइस 10 लाख रुपए हो सकती है और टॉप वेरिएंट के लिए 15 से 16 लाख रुपए तक एक्स शोरूम प्राइस जा सकती है। अगर इस प्राइस पे लॉन्च होती है तो ये काफ़ी अच्छी ऑफरिंग है tata motors की तरफ से। कुल मिलाकर के डिज़ाइन आपको काफ़ी फ्यूचरिस्टिक मिल रहा है, नेक्स्ट लेवल फीचर्स मिल रहे हैं जिनकी रिक्वायरमेंट है वो ही, और सेफ्टी में तो tata motors कभी कंप्रोमाइज़ करता ही नहीं है, तो सेफ्टी तो आपको मिल ही जाएगी। अब देखते हैं ये किस प्राइस पॉइंट पर आती है। जहां तक है 10 से 15 लाख रुपए के बजट में आती है तो ये काफ़ी अच्छी चॉइस रहने वाली है। जहां पर 10 से पंद्रह हज़ार यूनिट पंच की बिक रही है, वहां पर ये सेल 16 से बीस हज़ार भी जा सकती है आने वाले टाइम में। अब देखते हैं ये कब तक लॉन्च होती है, क्या इसकी प्राइस रहती है और क्या रेंज इसमें आने वाले टाइम में अनवील की जाती है। जैसे ही इसकी जानकारी आएगी तो हम इसी video के डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर देंगे, साथ ही साथ एक डेडिकेटेड video भी बना देंगे जब इसके प्राइस की अनाउंसमेंट की जाएंगी। video कैसा लगा कमेंट में बताना, और ये गाड़ी आपको कैसी लग रही है। अगर आपको ये गाड़ी 15 लाख रुपए के नीचे मिल जाती है तो क्या आप इसको लेना पसंद करोगे या नहीं, या कोई और चॉइस है आपकी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। फिलहाल इस video के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.